पक्षियों का प्रवास एक प्राकृतिक चम्मतकार है। प्रवासी पक्षी अपने बच्चों को खिलाने, प्रजनन करने और पालने के लिए सर्वोत्तम पारिस्थितिक स्थिती और आवास खूजने के लिए सेकरों और हजारों किलोमीटर की उलान भरते हैं। जब प्रजन प्रवास करते हैं। अन्य पक्षी सर्दियों के महीनों के दोरान निचले इलाकों में रहते हैं और गर्मियों के लिए पहाडों पर चले जाते हैं। ये वास्तव में आश्चर यजनक है कि प्रवासी पक्षी पिन पॉइंट सतिक्ता के साथ कैसे नेविगेट कर सकते हैं। वास्तव में प्रवासी पक्षी अपने उलने का रास्ता कैसे धूनते हैं, ये पूरी तरह से समझ में नहीं आता है। ये दिखाया गया है कि वे दिन के दोरान सूर्य द्वारा, रात में तारो द्वारा और किसी भी समयबू चुम्बकियक शेत्र द्वारा उन्मुख होने म सक्षम हैं। कुछ प्रजातियां ध्रुवी क्रिक प्रकाश का भी पता लगा सकती हैं, जिसका उप्योग कई प्रवासी पक्षी रात में नेविकेशन के लिए कर सकते हैं। पक्षी अपने वित्रल्क शेत्र के साथ कई स्थानों पर निर्भर होते हैं। सर्दियों और रुपने की स्थानों के नुकसान से पक्षियों के जीवित रहने की संभावनाओं पर नातकिय प्रभाव पर सकता है। हिद्धारकों की बीच अंतर राष्ट्रिय सहयोग की आवश्यकता है। इस तरह के सहयोग के लिए आवश्यक कानूनी धाचा और समन्वे उपकरन सीमेस और एई डबल्यूए जैसे बहुपक्षी ये पर्यावरन समझोतों द्वारा प्रदान किये जाते हैं। वेश्व प्रवासी पक्षी दिवस की वेश्विक पहुँच है और यह प्रवासी पक्षियों के सामने आने वाले खत्रों, उनके पारिस्तितिक महत्व और उनकी सनरक्षन के लिए अंतर राष्ट्रिय सहयोग की आवश्यकता के बारे में वेश्विक जागरूपता आने में मदद करने के लिए एक प्रभावी उपकरन है अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो क्रेपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें